मैं जानता हूँ समीर का है क्या? ये तो क्या कह रहा है पुतर? सच और सच है कि मैंने उसे बेजा था तू सच बोल रहा है? हाँ अब और खामोशनी दा सकता अब दोनों को देख का तू जानता है कि मुझे पर क्या बीत रही क्यू ये बात मुझे से चुपाई? क्यों नहीं बताया मुझे अब तक? कब बताता है जब आप दोनों उसे कोस रहे थे आप लोग की नजरों में तो गुनेगार था ना आप दोनों तो उसे वापस तक लाना नीं चाते थे क्या करता बता का? मेरे भाई के साथ जो आप लोगों ने किया वो गलत था मैं पहले उसे बेगुना साबित करना चाहता था क्योंकि मैं अच्छी तरह जानता था कि मेरा भाई बेगुना है वो ऐसा करी नहीं सकता बेवे ये तो किस्मत अच्छी है जो मुझे रनवीर की बीवी मिल गई और उसनों मुझे सारी सच्चा ही बताई और मैं उसे आप सब के सामने ले आया ताकि आप सब को असलियत पता चल सके समीर सई है और बाकी सब जोते पुरब कहा है समीर समीर कहा है कहा है समीर बेवे जहां भी है बिलकुल चंगा है वो सही रास्ते लग चुका है तुने उसे रखा का है वो ठीक से का पी रहा है कोई उसे बेवे चिंता मत कर मैं सारा इंतिजाम कर चुका लेकिन वो है कहाँ हम उसे मिलने चलते हैं कर दीना वोई बात, मैं नहीं चाहता कि तुम दुनों जाके उससे में ऐसा नहीं हो सकता मुझे उससे बिलना पड़ेगा जब तक मैं उससे देखूंगी नहीं, मुझे यकीन कैसे होगा तू रुक, मैं आभी आई मैं बताऊंगा तो जाओगे न, मैं बताने वाला ही नहीं हूँ बेबे, बेबे आप मेरी बात समझ नहीं रहे हो, आप दोनों को देखकर वो कमजोर पड़ जाएगा उसका मन मचलेगा वापीस आने के लिए यही होता है न आज था तो कुछ भी कहले, मैं तो जाओँगी मेर, मेर तू समझा ही न, यह वहाँ गई तो नहीं उसे लाइबिना रहेगी पर नहीं वहाँ रुख पाएगा बेबे, सुन, सुन उरभ बिल्कुल ठीक कह रहा है, हमें इस वक समीर से मिलने नहीं जाना चाहिए मैं, मैं समीर से मिलना चाहती हूँ, एक बार उससे माफी मागना चाहती हूँ बेवे, अगर समीर वापिस घर आया तो मुझसे मत कहना मैं और उसका जिमान ही ले पाऊँगा बड़ी मुश्कल से उससे लगवाया, बस आखरी बार समझ लो, मैं हाथ जोड़ता हूँ जिद मत कर, ऐसा कुछ नहीं होगा ठीक है, अगर मेरी बात सुनी नहीं है, तो उठाओ बैर चलो, आओ आप न, कभी उससा जिम्मेदार मत बनने दे, अपने पैरों पे खड़े मत होने दे आपको देखते ही न, सब कुछ छोचाड कर बापस आ जाएगा लगा ले न, फिर उससे अपने कलेजे से फिर किसी दिन उठके उसके ऊपर कोई बेबुन्या दिल्जाम लगाएगा और आप चुप-चाप सह लेना पता नहीं तब में वहां होंगा या नहीं उसकी मदद करने के लिए चलो, बैर, चलो नहीं पता, नहीं नहीं मिलूगी मैं उसे, नहीं मिलूगी मुझे दिखकर वो कमजोर पढ़ जाए अब मैं उसके रास्ते में नहीं आना चाहती है ये कीना समझधारी की बात तुझे मेरी समीर ठीक है ना, तेरी निगरानी में है न हाँ बेबे, समीर मेरी निगरानी में उसके हर पल की खबर रख रहा हूँ मैं हाँ, हाँ चिट्थी में उसने लिखा था कि वो उस समिधार बनेगा हाँ बेबे, वही कर रहा है वो और तो रो क्यों रही है इतना बस, हमें तो खुश होना चाहिए कि हमें उसकी आज सच्चा ही पता लगी कि वो बेगुना है और जैसे हमें पता लगी है वैसे पुरे पिंड को पता लगेगी और जिन लोगों ने इस पर थूतू की है उन सब की बोलती बंद हो जाएगी और सारा कलेश एक ही बारी में खता हूँ हाँ यह काम तुम्हें खुशी-खुशी करूँगी एक-एक कम मोव बंद करूँगी देखती हूँ कैसे सब की नजरे जुकती बेबे मत रो मुझे यह काम जरूरी है पुरब बेबे के पीछे जाओ पता नहीं कहां जा रही है वो सश्टिकल सर जी चाह भी रहा जिस सुवे सुवे ना दूद मीना चाहिए अटेंशन ऐसे बात करते हैं अपने ओफिसर से यह कोई तुमारी गाउं की बैठक है जहां तुमने ताओ के खर खाने आया भो हाँ लिस्सन यंग मैं यू आर अट्यूटी के कौटर में इस तरह दाखिल नहीं होते मुझे कैसे पता चलेगा जब तो कोई बताएगा नहीं फो आउट तुमारे लिए फौज में कोई चगे नहीं गेट लोस्ट ओ सर जी इतना गुसा मत करो मैं आगिस अंदर पूछ कर ही आउंगा मैं सारे काम आपसे पूछ कर ही करूँगा भार मत निकालो मजे अजी मैं उमसे मेतार बने भीगर घर नहीं जाओँगा यही सर पटक पटक के मर जाओँगा मैं बेबे को सर्प्राइज जैना बहुत जरूरी है मेरे लिए आपको मेरी कहानी नहीं पता है बहुत दर्दनाग कहानी है जी आप यू समझ लो कि आज के बाद ना आप जो बोलो कि मैं करूँगा मैं बरतन धूँगा कपड़े धूँगा सबजिय काटूँगा जूते साफ करूँगा सिफ करूँगा फॉजी बना दो मुझे जिम्मेदार बना दो इनफ बहुत बोल चुके तुम और बहुत सुन चुका मैं यू आर दिस्मिस तुम फॉजी बनी नहीं सकते हैं इतना बड़ा दोख है अगर उस तीन इन शादी कर देते तो मेहर की तो सिंद्धीबरबाद हो जाती है समीर बीच में ना आता था तो अब तो उसकी शादी कर ई देते है ओय तो समीर की दिले रही थी कि उसने उन मनुझें की बाते सुन ली और कोशिश करने शादी तुनवा दी मतलब समीर ने मेहर की सिंदगी बचाई तुम दूरों ने क्या किया अपनी बेटी को धक्के मार के घर से निकाल दिया समीर बेकारी इस लफड़े में बद्दाम हो गया सच में बहुत बड़ी गलती हो गई मेजर साथ समीर के तो हमें पाहूं दो दो करके पिने चाहिए पर तुने क्या किया मंगल क्या किया तुने मेरे पुतर को पीटा उसे धक्के मार कर सारे गाओं के सामने यहां से निकाला पानी का एक एगूट पी पी कर दिन रात तुम लोगों ने हमें कोसा पंचायत के बार महर की शादी से मुझे बाहर कर दिया समीर महर की दोस्ती में आकर घुसा जबरदस्ती शादी में मंगल मेरे पुत्तर का दिल देख वो अपनी जान पर खेल गया तेरी बेटी को बचाने के लिए तेरी अपनी बेटी को बचाने के लिए अपने घुटने टेक और माफी मांग मेरे पुत्तर से सो जूते भी तुझे मारू ना तो वो भी कम है अबस कर बलबीर ये सुधार लेगा इस बेचारे से गलती हो गई है गलती गलती तो इस ने की है इस जैसी औरत को इस घर में लाकर ये जो भी कहती है न तो डबबु बनकर सब कुछ मानता है रब ने इसे काली जबान दिये, काला दिल दिया है पर मंगल रब ने तुझे दिमाग तो दिया है, उसका तो इस्तमाल कर जब देखो, ये लगाई बुझाई करती रहती इसका हाथ पकड़ और इसे काक से निकाल है है समीख की बात में हमने विश्वास ने किया इसमें हमारी क्या गल्ती है सारा पिंड खड़ा था वहाँ किसी ने में विश्वास ने किया आप तो उधर ही खड़े थे न वो कौसा इजदर बंदय को उसमें विश्वास करेगा नलायक है वो ने में खबरदार अगर तुने मेरे पुत्तर को नालाय कहा ये पिंड को तो मैं बाद में निप्टूंगी तेरी ये हुशारी भी आज सब के सामने आज चुकी है कर दी ना तुने सौतेली मावाली हरकत मैं तुझसे पूछती हूँ अगर मेहर की जगा मिंटी होती तो बिना पूछताज के क्या ये रिष्टा तु करती क्या उसे नर्क में जोगती मंगल चुप क्यों खड़ा है पूछ ना इस से बिना जांच पर्टाल के इसने ये रिष्टा कैसे जोड़ा पूछ उस दिन तो तुने कुछ पे बोलने नहीं दिया अब बता रिष्टा तो चनी पैंजी के कहने पे किया था वो वो करनेडा वाले इनको जानते थे क्यों माते तुने बताया नहीं ये रिष्टा तुने करवाया तु करनेडा वालें को कैसे जानती थी चनी तुने तो मेरे से कभी जिकर नहीं किया मैं तो सिर्फ रिष्टा ले की आई थी ना अब वो दोखे बाज निकले तो इसमें मेरा क्या कसूर जांच परताल करना तो निमी और मंगल का काम था ना है है चनी पैंजी हमने आप पे प्रोसा किया और हम पे उंगली उठा रहे हो आपने कहा नहीं था चंगा पला परिवार है गड़ियां चलती है बीटबा मुंडा है क्या निथा आपने मेरा मू मत खलवाने मी कनेड़ा के नाम पे तेरी ही लाट अपने लगी थी ना अपने करों में बिठाता हाँ लडकी वाले हमारे गर रुके हुए थे वो समीर ले गया था मैंने तो बठेरा मना किया था उसे जूट मत बोल चनी तेरे मेमान थे ना वो लो जी कर लो बात लडकी इनकी दोखेवास वो निकले और शादी तडवाई इसके बेटे ने और मैं कॉन मैं खा मखा बला करने चली थी दो परवारों का सिरस्वा पढ़की मेरे तो देन्वी तू तो होन चुप रहे तेरे से मैं बात में बात करूँगा देखो जी अब यह सब छोड़ो इससे कुछ हासल नहीं होने वाला है अरे भगवान का शुकर मनाओ कि लड़की की जिंदगी बच गई और हमारा समीर बेगुणा निकला अर्मंगल तू ना आप अपना फार्ज पूरा कर तेरे से गलती हुई है और हम भी अपनी गलती सुदा रहेंगे और समीर को ढूल करके वापस लेकर आए बीर जी समीर का पता चल चुका है अच्छा जब मैं वापस आया तो समीर बहुत परिशान था सब गालिया दे रहे थे उसे पेबे ने तो घर से बार निकाल दिया था उसे वो कुछ करना चाहता था जिम्मेदार बनना चाहता था इसलिए मैंने नौकरी पर लगाया उसे अपनी निगरानी में तो बड़ा शुपेर उस्तम निकला हां हमें बताया भी नहीं क्या करो माते सब कोई ना कोई खेल खेल रहते एक छोटा सा खेल मैंने भी खेल भाई है ना मेरा अब उसे यहां में वापस नहीं आने तूगी बता दू तुम लोगों को तुम दोनों समेत पूरे पिंट को मे सूली पचड़ाऊंगी नाख रगडवाऊंगी बहुत बुरा भला काया तुमने मुझे और मेरे बेटे को और निमीत तू एक बात कान खोल कर सुन ले अगर तूने मेरे बेटे समीर या मेहर के बारे में कुछ बुरा बोला ना तो तेरी सारी काली कर्टूते सब के सामने जिन्दगी भर रोती रहेगी और पच्टाती रहेगी समझी चल पुतर बहुत काम है मुझे चल ओए मंगल दिहान रखना मैंने क्या का है जनी है चल तुखर चल कि मैंने क्या कर दिया है वो किठे जा रहे हो तुसी मैर को वापिस लाने जा रहा हूँ देखो मैं ऐसा नहीं होने दूगी मैर को इस खर मेला के दूसरे वच्चों की जिन्दगी बरबाद ने करने दूगी आपको कल जब पिंडवालों को सच्चाई पता चलेगी न कि समीर ठीक था और तुम जानभूज कर मेहर का रिष्टा गला जगा पर कर रही थी तो तुमारी ज्यादा बरबादी होगी तो इसमें हमारा क्या गसूर है वो तो पता चली जाएगा अभी मेहर को वापस लाने जा रहा हूँ तुम चल रही हो या बेबे अप अंदर जा क्या अराम कर कोई मुझे बताएगा कि वहा हुआ क्या जो कुछ भी हुआ बिलकुल सही हुआ उन सब के चैरे देखने लाइक थे झालस का लाएगा हुआ क्या झालस का फल्व नहीं हुआ का बिल्व कुछ भी हुआ हुआ है अपज है बहुत बड़ी गल्ती हो गई बेटा मुझसे अब मैं किसी एक नहीं सुनूगा चल अपने गण अब बेबे उसके साथ कौन रहेगा बेबे अकेली नहीं है हम सब हैं बेबे के पास उसे समदेगा कौन बाउ जी कुडिये अपना गर अपन ही होता है और तेरा गर है ना तेरे ममी बापा के साथ बाउ जी घर वो होता है जहां प्यार मिले जहां कोई आपका रास्ता देखे और वो प्यार तुम उझे सिर्फ वेवे से ही मिलाए उसके लिए मेरी भी तो जिम्मेदारी बनती है जब तक समीर लोट कर नहीं आता मैं यहीं रहूँगी मैर पुतर यह तो क्या कह रही है वेवे मैर बिल्कुल ठीक कह रही है आपको उसकी ज़रूरत है तुझ चुपकर पुतर तुझे क्या पता उचनीच कहा और अब कुडिये तेरा बाप त अपनी गल्ती मान रहा है न तो चली क्यों नी जाती तेरे बाप के लिए भी तो तुझे को फर्ज है न बाउजी गल्ती तो मैंने भी किया न मैंने अपने सबसे अच्छे दोस के साथ इतना बुरा किया उस पे भरोसा ना करके दूसरों की बातों में आगे उसे बेघर कर दिया मेरी वज़े से बेबे को आपको यह सब सहना पड़ा पाउजे क्या मुझे पश्चा ताप करने का एक मौका नहीं मिलना चाहिए क्या आप चाहते उसमे बेबे को अकेला छोड़कर आपके साथ चलना पाउजे बाउजी पेना कुछ बोले चले जाएंगे अच अच ठीक है अब जैसा बोलेंगे मैं वैसा करूँगे मैं फैसला आप पर छोड़ती हो अब सारी खुशिया तेरी चोली में डाल दे बेटा आज मुझे नाज है अपनी परवनिश पर हम इसे सबसे ज्यादा समझदार तुई ही है तो जो भी करेगी हमेशन ठीक ही करेगी अब बेबे का ख्याल रखना कभी उदास ही ना आए उसके चेरे पर अब कभी कभी अपने बाप से मिलने के लिए चले आना अपनी आवालत चोड़के जा रहा हूँ आपके पास आपके लिए प्राखना शल्दाओ मिलन सत्या नाश सत्या नाश सारा बना बनाया खेर बिगार दिया अस लड़की ने हे रब्बा अब क्या होगा अब क्या होगा मा आए ए है कुछ अध बोला बेबे बस अब कुछ अध बोला एखायक Сंब्स變 दुख जो जो फारने दुखेशों अजा, बाले दुखें नियुटा भी यूट्वेश्टाइशों, आधायक करने दुखेंगे।